हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. आज हम बात ये करेंगे कि NATURALLY WEIGHT GAIN कैसे करें। और बहुत सारे लोगों का ये कंसर्न है कि उनका वेट नहीं बढ़ता है, वो बहुत खाते हैं, खाना नहीं लगता है उनको, एनर्जी नहीं आती है, मसल्स नहीं बन रहे हैं, वो स्ट्रांग होना चाहते हैं, वो फिज़िकली एक्टिव होना चाहते हैं और मसल्स गेन करना चाहते हैं, वेट गेन करना चाहते हैं, लेकिन वो कंटिन्यूस प्रॉब्लम बनी रहती है और वो वेट गेन नहीं होता है। क्लिनिकली देखो, हर इंसान का वेट डिफरेंट होता है, उसकी हाइट के अकॉर्डिंग और उसका जो जेनेटिक एक पैटर्न होता है। सो एक स्टैंडर्ड वेट से भी यदि आपका वेट कम है और आपको एब्जॉर्प्शन का प्रॉब्लम है, आपको थकान रहती है और आप में कोई डेफिशिएंसी है, तो फिर आपके लिए कुछ नेचुरल मेथड हो सकते हैं वेट गेन करने के। लेकिन आप नॉर्मल यदि स्टैंडर्ड वेट कैरी करते हैं तो फिर आप अननेसेसरी हाई कैलोरी या फिर जो दूसरे आप माध्यम यूज़ करते हैं, आप स्टीरॉइड लेते हो, एनाबॉलिक स्टीरॉइड लेते हो, या फिर आप प्रोटीन पाउडर या फिर मल्टी मिनरल्स, मल्टी विटामिन्स पाउडर लेते हैं। बहुत सारे लोग स्वास्थ्यवर्धक कैप्सूल्स, मल्टी विटामिन्स, भूख न लगने वाले एंजाइम्स या विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, लेकिन कुछ लोग स्टीरॉइड भी लेते हैं। तो वो स्टीरॉइड ये ना लें। वेट के गेन करने के लिए, एपेटाइट को बढ़ाने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए इस तरह की दवाइयाँ या स्टेरॉइड हानिकारक हो सकते हैं, वो आपको बीमार कर सकते हैं और उनके साइड इफ़ेक्ट से लॉन्ग टर्म आपको बहुत बड़ी हानि हो सकती है। तो अब हम ये बात करेंगे कि क्लिनिकली जो वेट गेन करने के लिए जो हमारे पास नेचुरल मेथड्स हैं वो क्या हो सकते हैं। पहले सबसे पहली आवश्यकता यह है कि आप अपनी बॉडी को समझें, आप अपनी बॉडी को नेचर को समझें। वात पित्त कफ के अनुसार हर इंसान के लिए कुछ फूड रिस्ट्रिक्टेड हो सकता है या कुछ फूड ऐसे हो सकते हैं कि जिनको एब्जॉर्प्शन में उनको तकलीफ़ होगी या बॉडी उनकी एक्सेप्ट नहीं करती है, प्रॉपर डाइजेशन नहीं होता है। तो पहले आप उस चीज़ को समझिए। यदि आप आईबीएस के पेशेंट हैं या आपको अल्सर है या पेट संबंधित या मेटाबॉलिक संबंधित कोई प्रॉब्लम है, आपके डाइजेशन में कोई समस्या है, तो आप सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करिए, डॉक्टर से डिस्कस करिए। फिर आप कोई भी दवाई वेट गेन करने के लिए या मसल्स के लिए या एनर्जी के लिए डॉक्टर की सलाह से ही लें। लेकिन यदि नॉर्मली इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है और नॉर्मल कंडीशंस में कुछ हमारे पास नेचुरल फूड हैं जिनसे कि आपका वेट गेन हो सकता है, आप अपनी डाइट में बनाना शामिल करें, आप फुल क्रीम मिल्क लें, आप अखरोट, बादाम, किशमिश खाएं, आप गुड़ और गुड़ का सेवन करें, आप पिंड खजूर खा सकते हैं, आप काजू खा सकते हैं। इन सब के अंदर अच्छा कैल्शियम आयरन होता है और ये नेचुरली एब्जॉर्ब भी हो जाते हैं और डाइजेशन में भी कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं करते हैं। तो ये आप खा सकते हैं, जिन्हें हम सूखे मेवे कहते हैं, dry fruits plus milk, milk product and banana आपको ये वेट गेन करने में हेल्प करेंगे। आप मैंगो, सीजनल मैंगो यदि अवेलेबल हैं तो क्योंकि उसमें अच्छा कैलोरी होता है, आप मैंगो भी ऐड कर सकते हैं। प्लस खाने को अच्छे से चू करके खाइए और थ्री टाइम्स फूड लीजिए। और खाली खाना खाने से और कैलोरी वाला फूड लेने से या ड्राई फ्रूट्स लेने से आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होगी। उसके साथ आपको एक्सरसाइज भी करनी होगी, यानी वॉकिंग आप कर सकते हैं या फिर कोई एरोबिक एक्सरसाइज कर सकते हैं, जिससे आपका एब्जॉर्प्शन बेटर होगा, आपके डाइजेशन में प्रॉब्लम नहीं होगी और आप अच्छी एक हेल्थ भी सस्टेन कर सकते हैं। लेकिन without a consultation of the doctors किसी भी तरह की दवाई जो कि आपके वेट को वेट गेन करती है या मसल्स गेन करने में आपको मदद करती है, किसी भी तरह का कोई स्टीरॉइड्स या even the creatine protein powders आप अवॉइड करें। किसी भी तरह का एनाबॉलिक स्टीरॉइड इंजेक्शन के रूप में, हार्मोन्स के रूप में, टैबलेट के रूप में आप बिल्कुल भी ना लें। उससे आपको मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स होंगे, आपका फैटी लीवर हो सकता है, आपको डाइजेशन में तकलीफ़ हो सकती है और आपको लेटर फेज में हार्मोनल इशू हो सकते हैं। इवन देखा ये जाता है कि हार्मोन्स का जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाता है और कई बार हार्मोन्स का प्रोडक्शन कम हो जाता है। तो आप नेचुरल फूड ये शामिल करें और नेचुरल ही अपने वेट को गेन करने के लिए एक्सरसाइज करें, ये फूड शामिल करें, तो नेचुरली आप वेट गेन कर पाएंगे और आपकी जो वीकनेस है वो ठीक हो जाएगी और आपकी हेल्थ थोड़ी इंप्रूव हो जाएगी। Thank you very much and take care yourself.